Good morning friends, welcome to our YouTube channel. मैं हूं आयुषी और आज है छः जून और छः जून से current affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे आज के हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो बढ़ते हैं हमारे क्वेश्चंस की तरफ। तो आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो है संयुक्त राष्ट्र रूसी भाषा दिवस रशियन लैंग्वेज डे कब मनाया जाता है? तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ऑप्शन बी छः जून को मनाया जाता है। तो संयुक्त राष्ट्र रूसी दिवस जो है मतलब रशियन लैंग्वेज डे जो है वो छः जून को मनाया जाता है। एक रूसी कवि और आधुनिक रूसी साहित्य के जनक थे अलेक्जेंडर पुश्किन के जन्म दिवस पर रूसी भाषा दिवस जो है मनाया जाता है। इसके अलावा जो है संयुक्त राष्ट्र अरबी भाषा दिवस जो होता है वो अठारह दिसंबर को मनाया जाता है। अठारह दिसंबर को मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र अंग्रेजी भाषा दिवस तीस तेईस अप्रैल को मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र चीनी भाषा दिवस बीस अप्रैल को मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र फ्रेंच दिवस जो है वो बीस मार्च को मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र राष्ट्र रूसी भाषा दिवस जो है जो आज है वो छः जून को मनाया जाता है। आज का हमारा सेकेंड क्वेश्चन है कि मई 2021 के महीने में कुल जीएसटी राजस्व संग्रह कितना रहा था? तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बी 1.02 लाख करोड़ रुपए का जो है जीएसटी राजस्व संग्रह किया जा रहा है, किया गया था। मई में मई में जो 2021 महीने में कुल जीएसटी राजस्व राजस्व जो था वो 1.02 लाख करोड़ रुपए हैं, जबकि अप्रैल 2021 में इसका जो रिकॉर्ड था वो था एक लाख इकतालीस हज़ार तीन सौ चौरासी करोड़ रुपए का जीएसटी एकत्रित किया गया था। गौरतलब है कि यह लगातार आठवीं बार है जब जीएसटी संग्रह का आंकड़ा एक लाख करोड़ रुपए से ऊपर रहा है। पिछले साल के मई के मुकाबले में इस साल जो है पैंसठ परसेंट अधिक जीएसटी राजस्व जो है इकट्ठा किया गया है। पिछले साल मतलब 2020 में जो मई का था आंकड़ा था उसके मुकाबले जो है मई 2021 में जो है पैंसठ परसेंट अधिक जीएसटी राजस्व इकट्ठा किया गया है। अभी लॉकडाउन है, सब कुछ बंद है, इसके बावजूद भी जो है वो सिक्सटी फाइव परसेंट जो है अधिक जीएसटी राजस्व जो है एक सरकार द्वारा इकट्ठा किया गया है, क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें हैं, क्योंकि महंगाई बढ़ गई है, लॉकडाउन की वजह से काफ़ी महंगाई बढ़ गई है, इसलिए जो जीएसटी वो भी बढ़ती जा रही है, क्योंकि पेट्रोल डीजल लोग लेना बंद करेंगे नहीं, शराब पीने वाले लोग शराब पीना छोड़ेंगे नहीं, तो यहाँ से ही जो है महंगाई कम नहीं हुई है, महंगाई और बढ़ते जा रही है, जिससे जो है सरकार को और जीएसटी राजस्व इकट्ठा कर रही है। मतलब मई के मुकाबले पैंसठ परसेंट अधिक है, 2020 के मुकाबले सिर्फ 2021 में पैंसठ परसेंट अधिक जीएसटी राजो जीएसटी राजस्व जो है सरकार ने इकट्ठा किया है। और आठवीं बार जो है जीएसटी संग्रह का जो आंकड़ा है वो एक लाख करोड़ के ऊपर गया है। तो हम यहाँ थोड़ी जीएसटी की बात करेंगे तो जीएसटी का जो फुल फॉर्म है वो है गुड एंड सर्विस टैक्स। एक अप्रत्यक्ष कर है ये जो एक जुलाई 2017 को लागू हुआ था।
मतलब ये इनडायरेक्टली कर जो टैक्स लिया जाता है, जो कि हमसे ही लिया जाता है। और इसकी शुरुआत जो हुई थी वो एक जुलाई 2017 को हुई थी और इसका जो पूरा नाम है वो है गुड एंड सर्विसेज टैक्स। इसमें तीन क्वेश्चंस बन जाते हैं कि इसका फुल फॉर्म क्या है जीएसटी का, तो गुड एंड सर्विसेज टैक्स। और इसकी शुरुआत हुई कब हुई थी, तो एक जुलाई 2017 में इसकी शुरुआत हुई थी। और ये किस प्रकार का टैक्स है, तो ये एक अप्रत्यक्ष टैक्स है, मतलब इनडायरेक्टली टैक्स्ड है। सेकेंड है इसका कि इसके अलग अलग स्लैब भी है, जैसे zero percent, five percent, twelve percent, eighteen percent और ट्वेंटी एट परसेंट। हाँ, तो कुछ चीज़ें ऐसी होती है जिनमें किसी प्रकार का कोई टैक्स नहीं लगता, तो उसमें ज़ीरो परसेंट टैक्स होता है। कुछ सामान ऐसे होते हैं जिसमें फाइव परसेंट का टैक्स लगता है, कुछ ऐसे होते हैं जिसमें ट्वेल्व परसेंट का टैक्स देना पड़ता है। जैसे कि कपड़ा हो गई, दवाइयाँ हो गई, इलेक्ट्रॉनिक सामान हो गए, तो इनको हम अलग अलग स्लैब में रखते हैं कि इसमें कितने परसेंट का टैक्स लगेगा। इसमें तो सरकार द्वारा ये निर्धारित किया जाता है कि किस चीज़ में कितना टैक्स लेना है। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज का जो हमारा थर्ड क्वेश्चन है वो है विश्व पर्यावरण दिवस, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे जो है वो कब मनाया जाता है। तो वर्ल्ड एनवायरनमेंट जो है पाँच जून को मनाया जाता है। ये हर साल ही सेलिब्रेट किया जाता है, जिसमें वृक्ष लगाए, पौधे लगाए जाते हैं छोटे छोटे से। तो विश्व पर्यावरण दिवस जो है वो पाँच जून को मनाया जाता है और इस दिन जो है सभी ने काफ़ी जो कल जो डे गया था, काफ़ी सारे लोगों ने पौधे लगाए थे और फ़ोटो खींच के डाली थी और वन दूत शायद पे भी सब काफ़ी लोगों ने रजिस्टर किया होगा। खैर, हमारी जो जनसंख्या है और इसका डे सिर्फ उद्देश्य यही है कि देश में जो है अधिक से अधिक पेड़ लगाने चाहिए, देश में अधिक से अधिक हरियाली होनी चाहिए। और हमारी एक सौ बत्तीस करोड़ की जनसंख्या है भारत की, अगर इतने लोग लगाए पेड़ तो हमारे यहाँ पे ऑक्सीजन की कभी कमी नहीं होगी। तो इसकी एक और बात यह है कि इस वर्ष जो विश्व पर्यावरण दिवस था, इसकी जो थीम रखी गई थी री इमेजिन, रिक्रिएट और रिस्टोर थी, क्योंकि यह वर्ष जो है पारिस्थितिक तंत्र की बहाली पर संयुक्त राष्ट्र दशक की शुरुआत का प्रतीक है। इस वर्ष जो है पारिस्थितिक तंत्र की बहाली के महत्व को उजागर करने के लिए पाकिस्तान इस दिवस का जो है वैश्विक मेजबान था। ये याद वाली, याद रखने वाली बात है कि जो पाकिस्तान है वो इस देश, इस दिवस का जो है वैश्विक मेजबान है। और इस साल जो है ये जो साल है उन्नीस सौ चौहत्तर में पहली बार ओनली वन अर्थ के नारे के साथ विश्व पर्यावरण दिवस जो है मनाया गया था। मतलब इसकी शुरुआत जो हुई थी 1974 में हुई थी। एक नारा दिया गया था ओनली वन अर्थ के नारे के साथ विश्व पर्यावरण दिवस जो है मनाया गया था। तो फिलहाल अभी तो हमें अर्थ को ही बचाना है, बाकी दुनिया जो है अभी मंगल के पीछे भाग रही है कि वहाँ जीवन है या नहीं, लेकिन फ़िलहाल अभी हम जहाँ रह रहे हैं हमें उसकी रक्षा करनी है, अधिक से अधिक पेड़ लगाने हैं ताकि कोरोना जैसी महामारी में जो ऑक्सीजन की भी कमी हुई थी, हम शुद्ध ऑक्सीजन ले सकें।
आज का हमारा फोर्थ क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर international day for the fight against illegal unreported and unregulated fishing यानी कि अवैध गैर रिपोर्ट सूचित और अनियमित मत्स्य पालन के खिलाफ लड़ाई का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बी पाँच जून को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अवैध गैर रिपोर्ट सूचित और अनियमित मत्स्य पालन के खिलाफ लड़ाई का अंतर्राष्ट्रीय दिवस जो है वो पाँच जून को मनाया जाता है। दिसंबर 2017 में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने स्थायी मत्स्य पालन पर अपने वार्षिक प्रस्ताव में जो था पाँच जून को अवैध गैर रिपोर्टेड और अनियमित मत्स्य पालन के खिलाफ लड़ाई के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में घोषित किया गया था। तब से ये जो डे है 2017 से जो है इसे पाँच जून को मनाया जाता है। International day for the fight against illegal unreported and unregulated fishing पाँच जून को ये डे मनाया जाता है, तो इसे याद रखिएगा। 2017 से इसकी शुरुआत हुई थी, दिसंबर 2017 से राष्ट्रीय महा संयुक्त राष्ट्र महासभा ने स्थायी मत्स्य पालन पर अपने वार्षिक प्रस्ताव में इसे घोषित किया था। आज का हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है, भारत ने किस वर्ष तक पेट्रोल में 20 परसेंट इथेनॉल मिश्रण इथेनॉल ब्लेंडिंग जो है वो ब्लेंडिंग का लक्ष्य रखा गया है? तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी जो है इसका two thousand twenty two thousand दो हज़ार पच्चीस जो है इसका ऑप्शन सही आंसर है। तो भारत ने जो है 2025 तक पेट्रोल में 20 परसेंट इथेनॉल मिश्रण को लक्ष्य रखा गया है। गौरतलब है कि ये पहले जो 20 परसेंट का जो लक्ष्य रखा गया था वो 2030 था, अब 2025 कर दिया है, निर्धारित कर दिया गया है। इथेनॉल का जो उत्पादन है मक्का, गन्ना, गेहूँ आदि से किया जा सकता है। भारत में इथेनॉल का मुख्य रूप से किण्वन जो है, किण्वन प्रक्रिया द्वारा मतलब फर्मेंटेशन की जो प्रोसेस होगी, फर्मेंटेशन की प्रोसेस के द्वारा इसे जो है बनाया जाएगा। और इथेनॉल में ऑक्सीजन होती है, यह ईंधन के पूर्ण दहन की अनुमति देती है। इथेनॉल जो है और मिथे मिथेनॉल जो चीज़ होती है इथेनॉल और मिथेनॉल, तो इथेनॉल जो होता है वो इतना जो है मतलब जहरीला नहीं होता, इतना क्या मतलब वो नहीं होता जहरीला, नॉर्मली आप इसे पी सकते हैं लेकिन पीना मत। और जो मिथेनॉल होता है वो काफ़ी ज़्यादा जहरीला होता है, वो जानलेवा होता है। तो इथेनॉल जो अब नॉर्मल अभी स्प्रे वगैरह होते हैं उनमें यूज़ होता है। अभी जो हमारे यहाँ हर घर में सैनिटाइज़र की बॉटल होगी उसमें इथेनॉल प्रेजेंट होगा। और इथेनॉल में जो होता है ऑक्सीजन होती है। अगर आप उसे हाथ में लगा के किसी भी आग वाली जगह पर अगर वर्क करोगे या आप इथेनॉल अगर गैस के पास थोड़ा भी स्प्रे करते हो तो उसमें आग पकड़ ली जाएगी क्योंकि उसमें ऑक्सीजन होती है। तो इसको मतलब बहुत ही ज़्यादा केयरफुली यूज़ करना चाहिए। अगर आप उसे लगाओ तो कुछ टाइम बाद अपनी सारी चीज़ें करो किचन में अगर आप कुछ करते हो तो। तो इथेनॉल जो है इतना हार्मफुल नहीं होता। और 2025 का लक्ष्य रखा गया है, मतलब जो पेट्रोल होगा उसमें इथेनॉल की जो है ट्वेंटी परसेंट जो मात्रा होगी इथेनॉल की होगी और इसका जो उत्पादन किया जाएगा फर्मेंटेशन के प्रोसेस के द्वारा किया जाएगा भारत में और इसका उत्पादन मक्का, गन्ना, गेहूँ आदि से किया जा सकता है। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज का हमारा सिक्स क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश की संसद ने एक कृत्रिम द्वीप के निर्माण की योजना को मंजूरी दी है? तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी डेनमार्क ने दी है। हाल ही में जो है डेनमार्क देश की जो संसद है उन्होंने एक कृत्रिम द्वीप के निर्माण की योजना को मंजूरी दी है। तो इस विशाल द्वीप का जो क्षेत्रफल होगा वो होगा एक वर्ग किलोमीटर और एक एक वर्ग मील होगा, सॉरी एक वर्ग मील होगा। और यह रिंग जो होगी रोड, सुरंगों और मेट्रो लाइनों के माध्यम से मुख्य भूमि से जुड़ा हुआ होगा, ठीक है। तो इस कृत्रिम द्वीप में जो है पैंतीस हज़ार से ज़्यादा लोग, मतलब पैंतीस हज़ार लोग रहेंगे और यह कोपेनहेगन के बंदरगाह को समुद्र के बढ़ते स्तर से बचाने में जो है मदद करेगा। और यहाँ अगर हम डेनमार्क की बात करें तो डेनमार्क जो है यूरोप की एक कंट्री है और इसका जो कैपिटल है वो है कोपेनहेगन और इसकी करेंसी है डेनिश क्रोन और यहाँ की जो पॉपुलेशन है वो है 58.1 लाख। तो यहाँ पे ये याद रखना है कि यहाँ एक विशाल कृत्रिम द्वीप का निर्माण किया जा रहा है जिसमें सिर्फ पैंतीस हज़ार लोग रहेंगे और इसका जो क्षेत्रफल होगा वो होगा एक वर्ग मील। और इसमें जो है इसे क्यों मनाया जाए तो जो कोपेनहेगन बंदरगाह को समुद्र के बढ़ते स्तर से बचाने के लिए ये मदद करेगा। और हाल ही में डेनमार्क की संसद ने कृत्रिम द्वीप निर्माण की योजना का मंजूरी दे दी है। आज का हमारा सेवेंथ क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के उपराज्यपाल आर के माथुर ने छात्रों के लिए यूट्यूब योजना जो है, यूट्यूब स्कीम जो है लॉन्च की है? तो यूटेब जो है, यूटेब की जो योजना थी वो लद्दाख में लॉन्च हुई है। इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए, लद्दाख के राज्य के उपराज्यपाल ने ये लॉन्च की है। तो हाल ही में जो लद्दाख राज्य के उपराज्यपाल आर के माथुर ने छात्रों के लिए यून टैप योजना जो है यून टैप लॉन्च की है। तो इस योजना में क्या होगा, इस योजना के तहत जो सरकारी स्कूल है, जितने भी गवर्नमेंट स्कूल में पाठ्य पुस्तक के वीडियो लेक्चर्स और ऑनलाइन क्लासेस एप्लीकेशन से प्री लेडेड बारह सौ तेरह सौ टैबलेट जो है, बारह हज़ार तेरह सौ टैबलेट जो है कक्षा छः से लेकर बारह के छात्रों के बीच वितरित किए जाएंगे। तो इस मतलब इस योजना में जो होगा, वहाँ की जो सरकार है लद्दाख के उपराज्यपाल आर के माथुर ने वहाँ के जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं उन गवर्नमेंट स्कूल में जो अभी कोरोना के कारण जो क्लासेस ऑनलाइन चल रही है उन्हें देखते हुए जो है वहाँ की सरकार ने ऑनलाइन क्लासेस एप्लीकेशन से प्री लीटेड बारह हज़ार तीन सौ टैबलेट जो है कक्षा सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक के बच्चों के बीच वितरित करने की योजना की है। और इसमें जो है सारी पाठ्य पुस्तकें रहेगी और वीडियो लेक्चर्स रहेंगी और ऑनलाइन क्लासेस एप्लीकेशंस प्री प्लेट वगैरह जितनी भी चीज़ें सिर्फ स्टडी से रिलेटेड चीज़ें होगी। और अब यहाँ अगर लद्दाख की बात करें तो लद्दाख जो है जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम पारित होने के बाद जो था इकतीस अक्टूबर 2019 को लद्दाख को जो है अलग केंद्र शासित प्रदेश के रूप में स्थापित किया था। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो यहाँ पे यही है।
कि लद्दाख को केंद्र शासित प्रदेश कब बनाया था? तो 31 अक्टूबर 2019 को लद्दाख को जो है अलग से ही केंद्र शासित प्रदेश के रूप में स्थापित किया गया था। अगर जो भी कंपटीशन के मतलब सीरियस होकर स्टडी करने करते हैं, उन्हें ये बात जो है बहुत अच्छे से याद होनी चाहिए कि लद्दाख जो है केंद्र शासित प्रदेश कब बना था? तो इकतीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को बना था, जब जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम जो है पारित हुआ था, उसके बाद बना था। आज का हमारा एट क्वेश्चन है कि हाल ही में केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई ने किसके सहयोग से स्कूली पाठ्यक्रम में कोडिंग और डेटा साइंस की पढ़ाई शुरू करने की घोषणा की है? तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी जो है माइक्रोसॉफ्ट ने, माइक्रोसॉफ्ट की हेल्प से इन्होंने ये शुरुआत करने की घोषणा। तो हाल ही में माइक्रोसॉफ्ट में, माइक्रोसॉफ्ट की हेल्प से केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने कोडिंग और डेटा साइंस पढ़ाई शुरू करने की जो है घोषणा कर दी है। तो कक्षा आठ से लेकर कक्षा छः से लेकर कक्षा आठ के छात्रों के लिए कोडिंग की शुरुआत की जाएगी, जबकि कक्षा आठ से कक्षा बारह के लिए जो है डेटा साइंस को नया जो कौशल विषयों के रूप में पे, पेश किया जाएगा। तो मतलब इतनी छोटी सी क्लास से ही इन्हें जो है सी बी एस ई के जो स्टूडेंट्स होंगे उन्हें कोडिंग और डेटा साइंस की स्टडी कराई जाएगी। मतलब इतनी छोटी सी एज से जो उनका जो माइंड है काफ़ी ज़्यादा क्रिएटिव किया जाएगा, जिसको बड़े लेवल तक आने पे उनके लिए फेसबुक जैसे ऐप बनाना बहुत ही नॉर्मल सी बात हो जाएगी। और ये दोनों ही कौशल विषय जो है क्रिटिकल थिंकिंग, कम्युनिकेशनल स्किल और रचनात्मक समस्याओं को सुलझाने की स्किल और नई तकनीकों के लिए व्यवहारिक प्रदर्शन पर केंद्रित रहेगी। अब ये जो घोषणा की है इन विषयों को राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार एन ई पी दो हज़ार बीस के अनुरूप लॉन्च किया जाएगा। तो इसमें जो है माइक्रोसॉफ्ट की हेल्प से जो है सी बी एस ई के सिक्स से लेकर एट क्लास और एट से ट्वेल्व क्लास में जो है कोडिंग और डेटा साइंस की जो है स्टडी की जाएगी। और ये दोनों ही कौशल जो है मतलब दोनों ही स्किल्स जो है ये बच्चों की क्रिटिकल थिंकिंग और कम्युनिकेशनल कौशल मतलब कम्युनिकेशनल स्किल और रचनात्मक समस्या को सुलझाने की स्किल और नई तकनीकी के लिए व्यवहारिक प्रदर्शन पर जो है केंद्रित होगी। मतलब इतनी छोटी सी उम्र से ही जो है अब उनका माइंड काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो जाएगा। अच्छी बात है। हाल ही में आज का हमारा नाइन्थ क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहा माउंट मेरापी किस देश में स्थित है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही ऑप्शन है इंडोनेशिया में जो है हाल ही में माउंट मेरापी काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहा है। तो हाल ही में जो है इंडोनेशिया के माउंट मेरापी जो है काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहा, जो कि इंडोनेशिया में स्थित है और मेरापी को जो है इंडिया इंडोनेशिया का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी माना जाता है। यह एक सेंट्रल वॉल्केनो और इंडोनेशिया के मध्य जावा और योग्याकार्टा प्रांतों के बीच की सीमा पर स्थित है। तो ये हमारे पास मैप दिया हुआ है, इसको थोड़ा सा जूम करते हैं। हाँ, तो ये आपको दिख रहा होगा, ये है जावा एक मिनट, ये है जावा और जावा और यांगाकार्टा और मेरापी, ये है मेरापी। तो मेरापी के सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है यहाँ पे। ये मतलब एक सिंबल के तौर पे आपको दिखाया जा रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे जो इसका सबसे सक्रिय जो द्वीप है वो है जावा, और मेरापी को जो है इंडोनेशिया का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी माना जाता है, जो ये नीचे मेरापी दिया हुआ है यहाँ पे। तो ये एक सक्रिय स्टैंड वॉल्केनो है और इंडोनेशिया के मध्य जो है जावा और यागाकार्टा प्रांतों के बीच की सीमाओं पर स्थित है। यागाकार्टा और जावा प्रांतों के जस्ट बीच में ये सिंबल के तौर पे आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे जो है सिचुएटेड है। तो यहाँ पे जो जो हमारी बात चल रही है कि ये क्यों इतना फेमस है, तो हाल ही में जो है यहाँ पे चार बार जो है विस्फोट हुआ है, जिसके कारण जो है पहाड़ की चोटियों से 50 मीटर की ऊंचाइयों पर जो है घने सफ़ेद बादल छा गए थे। तो ये एक एक्टिव ज्वालामुखी, एक्टिव वॉल्केनो है। तो आए दिन यहाँ पे जो है ऐसी घटनाएँ होती रहती है, लेकिन यहाँ पे चार बार लगातार ऐसी हुआ है, इसलिए ये काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहा है माउंट मेरापी, जो कि इंडोनेशिया देश में स्थित है। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज का हमारे वीडियो को वीडियो का जो लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टेन, हाल ही में किसे वायुसेना मुख्यालय में नया उप वायुसेना प्रमुख नियुक्त किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए जो है विवेक राम चौधरी। इन्हें हाल ही में जो है वायुसेना मुख्यालय में नया वायुसेना का प्रमुख नियुक्त किया है। तो हाल ही में जो है वायुसेना मुख्यालय के नए उप वायुसेना जो है वो है विवेक राम चौधरी। इसके अलावा एयर मार्शल वल्लभा राधाकृष्ण दिल्ली में पश्चिमी कमान का प्रभार लेंगे, जबकि air marshal R J Duckworth जो है वो प्रयागराज से मध्य वायु कमान का प्रभार संभालेंगे। मतलब विवेक राम चौधरी को जो तो है वायुसेना मुख्यालय में नया उप वायुसेना प्रमुख नियुक्त किया है। इसके अलावा जो एयर मार्शल वल्लभा रहे राधा कृष्ण जो है वो दिल्ली में पश्चिमी कमान संभालेंगे और air marshal R J Duckworth जो है वो प्रयागराज में जो है मध्य वायु कमान का प्रभार संभालेंगे। मतलब एयरफोर्स की बात हो रही है यहाँ पे। तो भारतीय एयरफोर्स की अगर हम बात करें, वायु भारतीय वायुसेना, तो मुख्यालय जो है इसका नई दिल्ली में है और नई दिल्ली में है और इसकी स्थापना जो हुई थी वो आठ अक्टूबर 1932 में हुई थी। और एयर चीफ मार्शल जो है वर्तमान के वहाँ के, तो वे राकेश कुमार सी भदौरिया। तो इसमें याद करने वाली सारी बातें हैं। अगर आपको नेवी से रिलेटेड एग्ज़ाम देते हैं तो आपको ये चारों चीज़ें जो है याद होनी चाहिए कि मुख्यालय जो है नई दिल्ली में वायुसेना का, और स्थापित स्थापना जो हुई थी इसकी हुई थी आठ अक्टूबर उन्नीस सौ बत्तीस, और एयर चीफ मार्शल जो है राकेश कुमार सिंह भदौरिया है। और हाल ही में जो है यहाँ के उप वायुसेना के जो प्रमुख थे वो विवेक राम चौधरी को जो है नियुक्त किया गया है। तो हमारे जो आज के current affairs है यहीं आज एंड होते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए अधिक से अधिक लोगों को। और अगर आपको इसका फ्री पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जो है जुड़ सकते हैं। तो thank you, have a nice day.